Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो गाइस आज के वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशन का रिव्यू दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Ultra loan. तो गाइस इस एप्लीकेशन की अगर डाउनलोडिंग की बात करें तो इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग है हंड्रेड के प्लस और रेटिंग है थ्री पॉइंट फाइव। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन वन थाउजेंड से लेकर टू लाख तक की लोन प्रोवाइड करता है और टेन प्रोवाइड करता है हंड्रेड डेज से लेकर सेवन हंड्रेड थर्टी डेज तक। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन के एनुअल इंटरेस्ट रेट है eighteen point twenty five percent. और इस एप्लीकेशन की एलिजिबिलिटी की बात करें तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, ट्वेंटी ईयर्स से लेकर फिफ्टी फाइव ईयर्स ओल्ड होना चाहिए और साथ में एक मंथली इनकम सोर्स होना चाहिए। तो गाइस Ultra loan एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं तो आगे जाके क्या क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो गाइस जरूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा। और गाइस इस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस Ultra loan एप्लीकेशन को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाएगा और ये पे आप लोगों को काफ़ी सारे लोन एप्लीकेशन लोन के लिए प्रेफर किया जाएगा। तो कोई भी लोन एप्लीकेशन चूज करने के बाद आ जाएगा लॉगिन का ऑप्शन। लॉगिन करने के बाद प्रोवाइड करना होगा KYC information. KYC information provide करने के बाद फिल करना होगा personal information. Personal information fill करने के बाद फिल करना होगा contacts information. Contacts information fill करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा bank information. Bank information fill करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो अगर जैसे कि देख सकते हो मुझे जो इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन का एलिजिबिलिटी मिला है three thousand seven hundred forty four rupees और टेन वन प्रोवाइड किया गया है सिर्फ सेवन डेज के लिए। और जीएसटी और वेरिफिकेशन फी काट के जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव होगा two thousand two hundred forty four rupees. और नीचे आप लोगों को लोन नाउ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये पे क्लिक करने के बाद आप लोगों का एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर रिव्यू पे। तो गाइस अभी बात ये कि अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हो और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाएगा। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं Ultra loan एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन वन थाउजेंड से लेकर टू लाख तक की लोन प्रोवाइड करता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया सारे के सारे लोन एप्लीकेशन थ्री थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड तक की लोन प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन वन हंड्रेड डेज से लेकर सेवन हंड्रेड थर्टी डेज तक टेन वन प्रोवाइड करता है। बट गाइस ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज के लिए टेन वन प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही कम है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं और लोन को टाइमली किसी भी कारण रिपेमेंट नहीं कर पाते तो लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जाएगा। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके आप लोगों को परेशान किया जाएगा। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करने की धमकी देता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर वायरल करने की धमकी देता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल करता है।
और गाइस इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन प्रोवाइड करता है सिर्फ सेवन डेज़ के लिए। और इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है harrasment और ब्लैकमेल। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन लेते हो, लोन के रिलेटेड कोई इशूज या कोई प्रॉब्लम होता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे कोई नंबर दिखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ ईमेल दिखने को मिलेगा। अगर आप लोग इस ईमेल पे कॉन्टैक्ट करेंगे तो रिस्पॉन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। तो अगर सभी बात है कि अल्ट्रा लोन एप्लीकेशन लोन के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं, तो इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन अनसेफ और रिस्की होता है। अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आगे जाके क्या क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। और गाइस अगर कोई इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेने के लिए सोच रहा है तो गाइस आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि गाइस अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। और गाइस आप लोग ऐसे करके पता कर सकते हैं कि कौन सी लोन एप्लीकेशन रियल है और कौन सी लोन एप्लीकेशन फर्जी है। उस एप्लीकेशन की ईमेल एड्रेस चेकआउट कीजिए। अगर email address Gmail dot com, Yahoo dot com पर रहता है तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और गाइस आप लोग ऐसे करके भी पता कर सकते हैं कि कौन सी लोन एप्लीकेशन रियल है और कौन सी लोन एप्लीकेशन फर्जी है। उस एप्लीकेशन के एड्रेस डिटेल्स को जाके गूगल पे सर्च कीजिए। अगर उस एड्रेस पे उस एप्लीकेशन का नाम शो नहीं होगा तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और एक चीज़ गाइस, अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और आप लोगों से ज़्यादा ओवरड्यू चार्जेस लिया जा रहा है, लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल किया जाता है। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जाता है। लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर कॉल किया जाता है। तो अगर इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोग उस एप्लीकेशन से डरिए मत, उस एप्लीकेशन की एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए। उस एप्लीकेशन के खिलाफ जाकर एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और अगर साइबर क्राइम कंप्लेन करने के बाद आप लोगों को एक कंप्लेन कॉपी मिल जाएगा। उस कंप्लेन कॉपी को आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड कर दीजिए और साथ ही साथ उस कंप्लेन कॉपी को अपना व्हाट्सएप स्टेटस पे डाल दीजिए और बोल दीजिए कि ये एप्लीकेशन फर्जी है और ये एप्लीकेशन इस तरीके से लोन के नाम लोगों के साथ स्कैम करता है। तो अगर इससे क्या होगा, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर होगा सबको उस एप्लीकेशन की असलियत पता चल जाएगा कि वो एप्लीकेशन किस तरीके से लोन के नाम लोगों के साथ स्कैम करता है। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। गाइस इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, सिबिल खराब कर पाएगा। तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले loan application NBFC registered, RBI registered नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा, आपका सिबिल खराब नहीं कर पाएगा। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है harrasment और ब्लैकमेल। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है, यानी आप लोगों ने लोन लिया, लोन को रिपेमेंट कर दिया है, फिर भी लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके परेशान किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, उस एप्लीकेशन की डेटा क्लियर करके एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन ये कि आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक ऑफ कर दीजिए। टेन डेज और ट्वेंटी डेज बाद जब आप लोग अपना सिम कार्ड को ऑन कीजिएगा तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से कॉल आना बंद हो गया है। और गाइस इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का और एक सोल्यूशन ये है कि आप लोग ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कीजिए। तो गाइस इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा।
तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और इसकी होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर आप लोग प्ले स्टोर में जाकर Ultra loan एप्लीकेशन के one star rating review checkout करेंगे तो हर एक रिव्यू पे ये कहा गया कि Ultra loan एप्लीकेशन एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। जैसे कि पहले रिव्यू देख सकते हैं वो स्टेप और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन repayment के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके एब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन के ओवरड्यू चार्जेस बहुत ही ज़्यादा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया कि ओवर्स्ट एंड फ्रॉड है और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन के सर्विस फी और ओवरड्यू चार्जेस बहुत ही ज़्यादा है। और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन repayment के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके बहुत तरीके से ब्लैकमेल करता है। नीचे और रिव्यू देख सकते हैं, इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन repayment के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके बैड वर्ड यूज़ करता है और ये एप्लीकेशन लोन repayment के लिए रॉन्ग फोटोग्राफ्स कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर सेंड करता है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि डोंट डाउनलोड दिस ऐप और उन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन की सर्विस फी और ओवरड्यू चार्जेस बहुत ही ज़्यादा है और ये एप्लीकेशन लोन repayment के लिए फेक इमेजेस सेंड करके बहुत तरीके से ब्लैकमेल करता है। नीचे और रिव्यू पे इन्होंने ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन repayment करने के बाद ये अपडेट नहीं करता है। फिर अगर इस एप्लीकेशन की ईमेल पे कांटेक्ट करेंगे तो किसी भी तरह की रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। तो गाइस Ultra loan एप्लीकेशन के खिलाफ आप लोगों को प्ले स्टोर में वन स्टार्टिंग पे ऐसे काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा और हर एक रिव्यू पे साफ साफ कह दिया गया है कि Ultra loan एप्लीकेशन एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। और गाइस अगर आप लोग प्ले स्टोर में जाकर Ultra loan एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू चेकआउट करेंगे तो हर एक रिव्यू पे ये कहा गया है कि Ultra loan एप्लीकेशन एक अच्छा लोन एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन की तरफ से तुरंत लोन मिल जाता है। तो गाइस मैं आप लोगों को कह देता हूँ कि गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू देख के आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे पॉजिटिव रिव्यू दिखने को मिलेगा खुद एप्लीकेशन वालों की तरफ से किया जाता है। और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए और यूट्यूब पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपरली वर्क कर रही कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस Ultra loan एप्लीकेशन एक आंसर और इसकी लोन एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और लोन repayment करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन repayment के लिए अगर आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन repayment करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन repayment के लिए आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे आरबीआई रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था इसका एक छोड़न गई। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।